कि एक टीवी डिबेट हो रही थी तो उसमें ये हुआ कि अमेरिका ने मदद पाकिस्तान को रोग दी तो वो पाकिस्तान की तरफ से एक पत्रकार महोदिया बैठी तो नोंने का जी आपको मदद की जरूवत होगी हमें मदद की जरूवत नहीं है तो हमने कहा जी हमें हम अमेर को क्या देते हैं तो जैसा कि अभी वो बता रहे थे गूगल का चीफ हमारा है माइक्रोसाफ्ट का चीफ हमारा है पेपसी की चीफ इंद्रा नुई इंडियन है इस से पहले मास्टर कार्ड का चीफ इंडियन रह चुका है सिटी बैंक का चीफ इंडियन रह चुका है इतनी ब 75-70 साल में कहां पहुँचे हैं कि American Multinationals भारत में आती है टैलेंट हंट के लिए और American फौजें पाकिस्तान में जाती है टर्रिस हंट के लिए कभी उसामा बिन लादन मारा जाता है एबिटाबाद में तो कभी पाकिस्तान के बॉर्डर पर अमनल जवाहरी मारा जाता है और इतना ही नहीं हम अमेरिका को सिर्फ इतना ही नहीं देते हैं जैसा कि अभी मोहिट जी कह रहे थे कि भाई मैं तो बिजनेस का वेक्ती हूं तो समाज राजनीत या अध्यात्म इस विशे पर तो मैं नहीं बोलू कि एपल का फाउंडर कौन था स्टीव जॉब्स अब ये मार्क जुकरबर्ग ने खुद कहा कि एपल के फाउंडर स्टीव जॉब्स ने उनसे कहा था कि अगर जिंदगी में कभी इतना बुरा वक्त आ जाए कि तुम्हें लगे कि तुम्हारा कॉन्फिडेंसी खतम हो गया तो ऐसा करना भारत में जाना वहाँ नैनी ताल जिले में कैची में नीम करोरी बाबा का एक आश्रम है वहाँ जाके तुम्हें एक नई उर्जा मिलेगी और मार्क्स जुकरवर्ग ने कहा कि मैं आया वो दौर जब आया और मुझे एक नया कॉन्फिडेंस मिला और जाके फिर मैंने नए सिरे से यह रचना प्रारम की तो हम बिजनेस के साथ साथ हम यह भी देते हैं तभी हमने कहा कि हम सोने की चिड़िया के साथ साथ जगत गुरू भी बनेंगे यही हमारा भवितव्य है परन्तु इस अमरत काल से पहले हमें यह भी समझना होगा कि अमरत तो बाद में आता है सागर मंतन में विश पहले आता है बहुत सारा विश हमारे दिमागों में भरा हुआ है